चलो भाइयों बहनों, वीडियो स्टार्ट कर रहे जाते हैं। पिछली बार वीडियो बनाई, बहुत लोगों ने कहा कि कौन सा नशा करता है, कैसे बोलता है तू। इस बार हम वीडियो थोड़ा सा पोलाइटली काइंडनेस में बनाएंगे, तो स्टार्ट करते हैं। तो Hardik Pandya, Hardik Pandya के बारे में मुझे बताने की कोई ज़रूरत नहीं है, अगर ज़रूरत है तो गुड मॉर्निंग। Hardik Pandya तो आपको पता है टीम इंडिया के सबसे बड़े बिग हिटर के में आते हैं और टीम इंडिया नहीं पूरे वर्ल्ड में सबसे बड़े हिटर्स की लिस्ट में अब वो आते हैं। हम पहली बार अगर उनको देखते हैं तो हमारे दिमाग में पहली चीज आती है, अबे तो छक्के मार कैसे लेता है, मतलब इतना पतला शरीर, इतना दुबला पतला सा आदमी, इतने लंबे लंबे छक्के कैसे भाई कैसे। तो इस वीडियो में मैं आपको अच्छे से बताऊंगा, मतलब इस वीडियो में नहीं, मैं ये, ये सीरीज है जिसमें मैं तीन वीडियोस निकालूंगा और एक वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि क्या क्या वो अपनी स्किल्स बैटिंग ड्रिल्स करते हैं जिसके वजह से वो इतने लंबे छक्के छक्के छक्के। दूसरी वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा कि वो क्या ऐसी ट्रेनिंग करते हैं जिसके वजह से वो इतने लंबे छक्के मार सकते हैं। मतलब बेसिकली मैं आपको बताऊंगा कि वो कैसे स्पेशल ट्रेनिंग करते हैं, क्या उनकी स्पेशल जिम ट्रेनिंग होती है फॉर हिटिंग sixes. तीसरी वीडियो में आपको मैं ये बताऊंगा कि वो कैसे उन्होंने इतने दुबले शरीर से इतनी पावरफुल, इतने दुबले पतले शरीर को इतना पावरफुल बना रखा है, कैसे, उसको अच्छे से बताऊंगा। तो अगर आप भी क्रिकेटर हैं और आपको भी Hardik Pandya जैसे छक्के मार रहे हैं तो ये वीडियो को पूरा देखना, अगर पूरा नहीं देखा तो समझ में नहीं आएगा, गारंटी दे रहा हूँ, गारंटी। इसको मैं अच्छे से साइंटिफिक तीनों वीडियोस को एक्सप्लेन करूंगा, so keep watching the video. Over acting के लिए माफ कर दूंगा, पहले बता रहा हूँ, ये वार्निंग है मेरी, ओवर एक्टिंग के लिए हमको माफ कर देना प्लीज। तो पहली बात हम करते हैं, पहली चीज उनकी टेक्निकल चीज पे चलते हैं और वो सबसे पहले आती है कि he goes deep inside the crease. इसका मतलब क्या है? इसका मतलब क्या है, जब वो आप देखते हैं, जब भी वो अपने हिटिंग मोड में होते हैं, जब भी वो नहीं और बहुत सारे प्लेयर्स हैं उनको आप देखोगे जब भी वो लास्ट ओवर्स में बैटिंग कर रहे होते हैं, मतलब वो क्रीज में डीप चले जाते हैं और वहां से अपनी लेग मूवमेंट बहुत इन बहुत कम करते हैं और बस हैंड और अपनी बॉडी का यूज उठाते हैं। ऐसा क्यों करते हैं, ऐसा क्यों करते हैं वो सब, इसके बारे में भी साइंटिफिक रिसर्च है। इसमें ये साइंटिफिक रिसर्च है कि अगर हमारी बॉडी स्टेबल होगी देन हम अपनी जो लेग्स की पावर है और अपनी जो कोर है, कोर मतलब जो पेट होता है ये, इसकी पावर और जो अपर बॉडी की पावर है उसको मैक्सिममली यूज कर पाएंगे, क्योंकि जब भी हमारी बॉडी स्टेबल होगी तभी हम उससे ज़्यादा पावर निकाल पाएंगे। जैसे कि फॉर एग्जांपल लेते हैं हम, कैसे ले एग्जांपल, इतना टीचर वीचर नहीं है हम। जैसे कि एग्जांपल अभी मेरे दिमाग में अभी हुआ है, अगर आपकी एक टांग टूटी है और आपको छक्के मारने तो आप खुद देखना आपकी बॉडी स्टेबल नहीं होगी और आपको छक्के मारने में भी दिक्कत होगी, क्योंकि नहीं टांग टूटी है, मजाक नहीं उड़ा रहा, वीडियो के लिए बस एग्जांपल बता रहा हूँ। टांग टूटी है तो आपका एक स्टेबल बेस नहीं बन पाएगा क्रीज पे, जिसकी वजह से आप जितनी आपके अंदर पावर है उतनी जनरेट नहीं कर पाओगे। तो इसलिए यहीं पे स्टेबल बेस का सबसे बड़ा फायदा यही है कि हम अपनी बॉडी की पूरी जो पावर है उसको जनरेट कर सकते हैं। और आप खुद देखना, अगर आप बहुत ज़्यादा मूवमेंट करते हो, छक्के मारने, तो आपको थोड़ा सा दिक्कत होगी। हाँ आप बोलोगे ए बी डिविलियर्स भी तो छक्के मार, भाई ए बी डिविलियर्स की प्रैक्टिस ही अलग है, वो बंदा अलग है, वो ट्रेनिंग वेनिंग अलग करता है, उस पर भी वीडियो बनाएंगे। अगर उस पर वीडियो चाहिए तो नीचे कमेंट कर दो, कमेंट कर दो, नीचे कमेंट कर दो, ए बी डिविलियर्स की वीडियो बनाओ। ये मेरा सबसे बड़ा पॉइंट था कि अगर हमारा बेस स्टेबल होगा हिटिंग, powerhitting के टाइम पे, तो उसके वजह से हम अपनी पूरी लोअर बॉडी की और पूरी कोर की और अपर बॉडी की जो पावर है उसका पूरा मैक्सिमम फायदा उठा पाएंगे। और जिसकी वजह से जो कुछ मीटर्स होते हैं ना, कुछ मीटर फार अवे जो बॉल जाती है, जो आगे जाती है बाउंड्री के, वो इन इस पावर की वजह से जाती है। तो सबसे बड़ी लर्निंग यही है कि जब भी आप powerhitting करें तो आपकी बॉडी स्टेबल होनी चाहिए बॉल को हिट करने से पहले। अगर स्टेबल नहीं होगी तो आपको पावर जनरेट करने में दिक्कत होगी। आप, आप हर किसी को देख लो, आंद्रे रसल को भी देख लो, किसी को भी देख लो, Dhoni को भी देख लो। Dhoni जब छक्के मारते तो बेस देखना कितना बहुत स्टेबल होता है। तो बेस स्टेबल होना बहुत ज़रूरी है। अगर आपको बेस स्टेबल होगा तभी आप पावर जनरेट कर पाओगे अच्छे से। तो यही है, बेस स्टेबल करें और पावर जनरेट करें। दूसरा पॉइंट hardik Pandya के जो मैंने पढ़ा था उनके बारे में, उनकी वीडियोस वगैरह को देखा मैंने कि वो प्रैक्टिस के टाइम पे जो बाउंड्री होती है ना, जो भी वो, जो भी ग्राउंड पे उनका मैच होने वाला था, जैसे कि कोई 100 मीटर की बाउंड्री है, 100 मीटर की, हाँ 100 मीटर की, वो तो लंबी होगी, 100 मीटर की बाउंड्री, तो वो ट्राई करते हैं कि वो एक सौ, एक सौ बीस मीटर पे छक्का मारने की कोशिश करें। जब भी, जैसे कि उनकी प्रैक्टिस जब होती है मेन, वो मेन विकेट पे बैटिंग करते हैं, वो ऐसी प्रैक्टिस करते हैं तो वो 10 या 15 मीटर बॉल को ज़्यादा, ज़्यादा आगे हिट करने की कोशिश करते हैं जब भी अपनी प्रैक्टिस में, जिसके वजह से जब वो मैच में जाते हैं तो अगर बॉल थोड़ा सा भी, मतलब थोड़ा सा भी, क्योंकि मैच में तो थोड़ा सा कम ही लगता है, तो इसके वजह से वो इतनी आसानी से 190 मीटर पार कर पाते हैं, क्योंकि वो प्रैक्टिस में उसको थोड़ा सा हार्ड बनाते हैं, उसको 110 से 120 मीटर लंबे छक्के मारने की कोशिश करते हैं, छक्के मारने की कोशिश करते हैं, जिसके वजह से वो इतने लंबे छक्के मार पाते हैं। तो इस वीडियो में अभी इतना ही बताऊंगा, और जो बाकी की वीडियो जो आने वाली है उसमें मैं अच्छे से बताऊंगा। उसमें मैं अच्छे से क्या बताऊंगा, उसमें मैं आपको ये बताऊंगा कि क्या, क्या जिम ट्रेनिंग होनी चाहिए, क्या फिटनेस होनी चाहिए, क्या आपकी जो, क्या मतलब क्या बॉडी को ट्रेन, मतलब फिजिकल वर्कआउट करना चाहिए जिसके वजह से आप भी लंबे छक्के मार पाओ। तो इस वीडियो में मैं आपको, इस वीडियो में मैंने आपको टेक्निकल स्किल्स बताई कि क्या क्या जो टेक-, दो टेक्निक मेनली होती है उसको आप अपने गेम में डाल के अपने powerhitting स्किल्स को बढ़ा सकते हैं। तो वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो में बने रहे, और पता है क्या करना होता है आगे। और एक चीज़ बहुत ज़रूरी चीज़ है अभी मेरे दिमाग में आई है और बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर डालो, लिंक है इंस्टाग्राम का। और hardik Pandya पसंद है तो फोटो, वीडियो को शेयर लाइक सब्सक्राइब कर दो भाई। बिल्कुल। इस वीडियो में हम स्टार्ट करते हैं उनके स्पेशल स्किल ट्रेनिंग, मतलब क्या ऐसी वो स्किल्स, क्या उनकी क्या ट-, अरे भैया।